मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद यूसुफ है। मैं यहाँ पे एज़ अ वेटरनरी ऑफिसर काम कर रहा हूँ अरसा एक साल से। ये हमने यहाँ पे टेडी गोट्स रखी हुई हैं, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। टेडी गोट की खासियत ये है कि एक तो ये बच्चे देने की सलाहियत जो है इसके अंदर वो बहुत ज़्यादा है। हाँ इसमें टेडी में ज़्यादातर जो जानवर हैं वो दो बच्चे देते हैं, पचास से साठ फ़ीसद जानवर जो हैं। और इनमें जो वो बीस से पच्चीस फ़ीसद जो जानवर हैं वो तीन बच्चे भी देते हैं और साल में ये दो दफ़ा बच्चे देती हैं। इनके छोटे कद की वजह से इनको टेडी कहा जाता है, इसको हम कहते हैं हाईली प्रोलिफिक एनिमल, कि ज़्यादा बच्चे देने की इसके अंदर सलाहियत है। फिर वेट गेन इनका अच्छा है, जल्दी जो है ये मैच्योर हो जाते हैं। छः महीने का जानवर जो है वो उसकी मेटिंग हम करा सकते हैं, उसकी वो बालिग हो जाता है और उसकी मेटिंग जो है ना वो हो सकती है। यहाँ पे टोटल हमने जो है तकरीबन 200 के करीब हमारा हर्ड है टेडी का। बेसिकली ये जो बकरियाँ हैं ये बांग्लादेश से मंगवाई गई थी पाकिस्तान में, और इसके अलावा ये बीमारियों के ख़िलाफ़ इनके अंदर कुव्वत मुदाफ़ियत बहुत अच्छी है बाकी हमारी लोकल ब्रीड्स की निस्बत। बाकी ये है कि गोश्त का जो है, गोश्त के लिए भी ये बड़ी अच्छी ब्रीड है और गोश्त की कमी को पूरा करने के लिए, क्योंकि ये मैच्योर जल्दी हो जाती है, वेट गेन इसका बहुत अच्छा है, इस हिसाब से जो है बाकी बकरियों की निस्बत ये काफ़ी अच्छी ब्रीड है। इसमें कोई स्पेसिफिक बीमारी नहीं आती जो बाकी बकरियों में आती है, हमारी जो नस्लें बाकी हैं उसी तरह की बीमारियां इनमें आती हैं। इनमें जो सरे फहरिस्त हैं वो अंतड़ियों का बुखार, जिसको हम इंटेरोटॉक्सीमिया कहते हैं, प्लूरोनमोनिया जिसमें फेफड़ा जानवर का जो है वो मुतासर होता है। फिर इसमें एक बीमारी आती है पीपीआर या काटा के नाम से, वो आ सकती है। इसी तरह जो है बाकी जो डायरिया वगैरह हो गया और मस्टाइटिस, जिस तरह की बाकी आम सी बीमारियां हैं। मुतअद्दी बीमारियां जो है इनकी यही हैं, इंटेरोटॉक्सीमिया, प्लूरोनमोनिया और पीपीआर काटा। वैक्सीन का जो गवर्नमेंट का शेड्यूल है हमारे Livestock डिपार्टमेंट का, हम उसको फॉलो कर रहे हैं और उसके मुताबिक इनको वैक्सीनें लगाई जाती हैं। जो इंटेरोटॉक्सीमिया की वैक्सीन है वो साल में दो दफ़ा हम लगाते हैं और जो पीपीआर है और जो प्लूरोनमोनिया की वैक्सीन है वो साल में एक दफ़ा रिकमेंड की जाती है। लेकिन हम यहाँ पे क्योंकि हमारे दो सूवे आते हैं, साल में दो दफ़ा हम सुआ लेते हैं, तो इनको हम दो दफ़ा लगाते हैं, जो नए बच्चे हमारे आते हैं खुसूसन उनको। हमला जानवर के लिए वैक्सीन ही रिकमेंड की जाती है। जो इंटेरोटॉक्सीमिया की वैक्सीन है वो बच्चा देने से तकरीबन एक से डेढ़ माह पहले, डेढ़ महीना पहले उसको इंजेक्शन लगाना चाहिए। इसके अलावा उनको स्ट्रेस से बचाने के लिए, उनकी अच्छी सेहत के लिए जो है विटामिन ए डी थ्री का इंजेक्शन भी लगाया जा सकता है। आ, क्योंकि ये बेसिकली छोटी ब्रीड है तो इनका वेट भी डेली का जो है वो उस हिसाब से 80 ग्राम, 80 से लेके 120 ग्राम तक जो है डेली ये गेन कर सकती हैं उम्र के लिहाज से। और जो है खुराक इनकी, अगर इनको आप अच्छी खुराक देंगे, अगर खुराक आप कंप्रोमाइज़ करेंगे तो फिर वेट गेन भी इनका कम आएगा। और इनके लिए जो जगह है वो 12 स्क्वायर फुट जो है, 12 मुरब्बा फुट, वो कवर्ड एरिया चाहिए जिसमें वो छत हो बाकायदा से, और उसके डबल जो है वो ओपन एरिया जिस तरह का आप देख रहे हैं वो एक जानवर की रिक्वायरमेंट है। इसके अलावा हम इनको ना आ, साल में तीन से चार दफ़ा जो है पेट के कीड़ों की दवाई और जिल्द वाला टीका जो है आइवरमेक्टिन वो हम लगाते हैं ज़ेर जिल्द। तो उसका तरीका ये होता है कि हम तमाम एनिमल्स जो हमारे हैं इनकी हम स्क्रीनिंग कराते हैं, इन, इनके जो फीकल सैंपल हैं वो लेबार्ट्री में भेजते हैं। लेबार्ट्री हमें बताती है कि इनमें इस वक्त कौन सा जो है पेट का कीड़ा वो ज़्यादा है और किस उसके अगेंस्ट कौन सी दवाई देनी चाहिए। तो उससे हमें जो है काफ़ी एक तो बचत रह जाती है कि जो स्पेसिफिक पेट का कीड़ा है उसके अगेंस्ट हम दवाई देते हैं, हमें ब्रॉड स्पेक्ट्रम नहीं देनी पड़ती और उससे हमारी इकनॉमिकली भी जो है हमें काफ़ी बचत होती है। और उसके अलावा स्पेसिफिक क्योंकि पता चल जाता है हमें तो वो जो है एंडोपैरासाइट वो भी ख़त्म हो जाता है। उसका बड़ा आसान सा तरीका है, हर ज़िले में हमारी Livestock डिपार्टमेंट की एक ज़िले तशख़ीसी लेबार्ट्री है। आप सिंपल जानवर का एक ताज़ा सैंपल लेंगे, फ्रेश गोबर का सैंपल, वो शॉपर में डाल के तकरीबन जो है वो 50 ग्राम तक हो तो वो काफ़ी है, और वो आप लेके ज़िले लेबार्ट्री में चले जाएंगे। वहाँ पे कोई फ़ीस वगैरह नहीं है, फ्री ऑफ कास्ट टेस्ट होता है। तो वो आपको आधे घंटे से एक घंटे के अंदर अंदर रिपोर्ट दे देंगे और रिपोर्ट के साथ आप उनसे उनकी रिकमेंडेशन भी ले लें कि दवाई हम कौन सी दें, तो उस हिसाब से आपका काफ़ी सरमाया बच सकता है। Teddy goat जो है वो जो हमारे पहाड़ी इलाका जात हैं वहाँ पे इधर उकाड़ा, इसके अलावा बहावलपुर, यहाँ अटक, यानी मुख्तलिफ तकरीबन ऑल ओवर जो पाकिस्तान है वहाँ पे मुख्तलिफ सूरतों में ये पाई जाती है। सर्दी का मौसम इनके लिए इतना अच्छा नहीं है, गर्मियों में ये काफ़ी अच्छा रहती हैं, फील करती हैं, लेकिन ज़्यादा सर्दी जो है ना इनके लिए वो थोड़ा सा इशू होता है। उसके लिए फिर यह है कि आपको सर्दी से बचाने के लिए कवर्ड एरिया में इनको रखना होता है जानवरों को। सर्दी में जो ठंडी हवाएं चलती हैं उससे बचाना होता है, और जो फर्श गीला हो जाता है उसके लिए आपको एक अल्टरनेट स्पेस का बंदोबस्त करना पड़ेगा। जिस तरह आप देख रहे हैं यहाँ पे जानवर हैं तो फिर सुबह के टाइम हम इनको फिर इधर शिफ्ट कर देंगे, फिर इसको धूप लग जाएगी। अल्टरनेट डेज़ पे जो है हम इनकी रोटेशन करते रहते हैं। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।